निवाश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्लेटफरम पर एक आपके यूपे ट्रपल सी के बारे में आयोग के बारे में एक नई अफडेट के साथ आया हूँ आप सभी के समक्ष जैसा कि आप सभी लोग देख रहे हैं लगतार लिकपाल को लेकर के तम कोई भी सूचना आपको मिल जा रही है तो अभी एक एडवर्टाइज्मेंट के बारे में मैं आपसे बात करने आया हूँ UPSS City में अब आगे क्या आप? UPSS City में आगे दो विग्यापन आपके जरीके जाएंगे तो जिन्होंने P.E.T. दे रखा है, जिन्होंने कोर्स कर रखा है, N.M.O. गए रखा, वो सारे लोग अपने पाटकरम मेंस का जारी कर दिया गया है कि आप से मुखे परिक्षा में क्या पूछेगा और इसके जो एक्जाम है वा जन्वरी वा फर्वरी माह में होंगे और दू असन गो जो लेकपाल के लिए आपके पदों का धिया चन भेचा था, उसमें किया हुआ था, उसमें उसने जो पद मेंसन किया थे, उन पदों की संख्या 7882 थी और इसके साथ ट्रिपल सी अनिवारी किया था, लेकिन अभी ट्रिपल सी अब जो है हटा दिया गया है, इसमें जैसे जो पहले था 7882 थी पद, उन चीज़ों में ट्रिपल सी आपका सामिल करके भेजा गया था, लेकिन अभी इसको हटाया गया, और इस समय जो आपका मतलब आपको अगली वेकेंसी देखने को मिलेगी, वो 7896 पदों की होगी, 7896 पदों की, और जो एनम की वे 8212 पद लगभग, आपके 18,000 पदों की वेकेंसी, 17,000 पदों की वेकेंसी आपको देखने को मिलेगी, तो यह जो आपका लेकपाल का विग्यापन होगा, केवल इंटरमेडियेट, जो लोगों ने कर रखा है, ट्रिपल सी नहीं है, कोई दिखकर नहीं, ट्रिपल सी की अनि दिरे दिरे और इसका विग्यापन जो है, वो आपको जो है, दिसंबर अंत तक देखने को मिलेगा, एनम का विग्यापन आपके ECB में हो जाएगा, तो जो लोग एनम वाले हैं, वो मुखे परिक्षा की तैयारी की और अच्छे दिशा दे, आपको जो है, कोर्से से ग्रम चैनल से सभी जोड़ जाएं, सभी गवाई बहुत बहुत धन्यवाद